गुड मॉर्निंग मैं हूँ दीप्ती शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूँ न्यूज 18 के हमारे इस खास कारिकरम भाग्यम में और भाग्यम के इस विशेश सेग्मेंट में जहां पर आप और हम हर रोज औरिकल कार्ड के जरिये जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा करें जिसे आज के दिन को हम और भी खुबसूरत बना सकते हैं आप तो जानते हैं कि हमारा यह जो कारिकरम है यह आपको गाइड करता है बहुत ही आसान शब्दों में आपको ऐसी रेमेडीज हम बताते हैं जिससे की स्वभाविक तौर बराव अपनी दिंचर्या में थोड करें शुआ है सौच children अपने दिन को बदल सकते हैं खुबसूरत बना सकते हैं और इसके अफैंसे होगी आपकी रीडिग कौन से होगी आपकी रीडिंग कौन सा होगा आपका मूलांक यह आप नहीं जा आते हैं तो धहरण देकर आपको बताना चाहेंगे अगर आपकी एक और आठ को जब हम जोड़ते हैं तो जोड़ाता है नमबर नौ तो नमबर नौ है आज की तारीक का मूलांक जिसके स्वामी है मंगल जो अपने आप में बहुत जादा हाई एनरजी है लेकिन पिछले कुछ एपिसोड पहले हमने आपसे बात की थी आज मैं आपके लिए उ अनुसार अलग अलग दी गई है अगर मैं रामायन गीता और वेदशास्र अनुसार बात करूं तो धर्म वास्तिक्ता में वह जिसे धारण किया जा सके व्यवहारिक और समाजिक रूप से जो हमारे करतव हैं उन्हें भी धर्म कहा जाता है यह मैं आसान शब्दों में कहू तो परमात्मा या प्रकृति ब्रम्हांड के वह नियम हम अगर परमात्मा के ब्रम्हांड के बनाए नियम के नुसार चलते हैं वही धर्म है वह धर्म जो किसी दूसरे का ना तो अपमान करता है धर्म का वास्त्वेकर्थ कि आप किसी दूसरे को ना तो ठेस पहुंचाते ह को पीड़ा नहीं पहुंचाते बलकि आप सत्य के साथ दान के साथ आप अपनी करुणा के साथ दया के साथ जब एक अच्छे इंसान के रूप में इंसानियत की भावना को जागरत करते हैं वही वास्तिक्ता में धर्म है जिस पर आप चलते हुए अपने कर्टव्यों को पूर्ण करते हैं अब हम बात करते हैं दूसरी परिभाशा की जो की समाने जन आजकल दे दिया गया है कहीं ना कहीं मेभी शायद राजनेतिक जो परिचर्चा है उसका मुख्य कारण हो सकती है क आध्यात्म की धर्म और आध्यात्म में अंतर क्या है अब आध्यात्म क्या है आध्यात्म वास्तव में आपकी आत्मा की यात्रा पर किया गया कारे है धर्म की हमने बात की क्या है हमारे नैतिक आचरण हमारा व्यवहार व्यवारिक समझ ग्यान हमारे करतव्य ठीक है लेकि आत्मा के उत्थान के लिए फर एक्जामपल जो भी हमने पूर्व जन्मों के कर्म के अनुसार हमें जो भी पद प्राप्त हुआ जो जनम प्राप्त हुआ उसको और बहतर स्थान पे ले जाने के लिए अपनी आत्मा को और बहतर स्थान पे ले जाने के लिए जो भी हम प्रय जाब करते हो कुल मिला के कुछ योग के क्रियाइं करते हैं आसन करते हैं प्राणयाम करते हैं यह सब के सब आध्यात्म का ही एक हिस्सा है तो कुल मिला के धर्म और आध्यात्म दोनों हमारे जीवन में बहुत ही महत्पूर्ण हैं कहीं न कहीं हमारी आत्मा की यात्रा के क्योंकि हम सभी ग्रैस्त हैं तो उस यात्रा के लिए भी हम मनुष्य है उसके लिए बहुत जादा आवशक है कि दोनों का समनवे हो हमारी लाइफ में कैसे हो आप जानते हैं कि हमारे अलग-अलग एपिसोड में हम आपको कुई न को ऐसा पॉइंट बताते रहते हैं जिससे क समण बढ़ दो हजार तिस के लिए और हम से कहा जाए है सेज का कार्ड है जाक कोई कारे हात में ले उसे पूरन fırक नहीं सकता है जो भी कारे अपने हाथ में ले उसे पूरा करके ही दमले Tit समस्क्राइब क suffix ऑफच्छ सब्सक्राइब कुछ हरो तो का ने वेवज कर में आपकोThis सब्सक्राइब क benut. आपका दिन शुबहों आए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमारे एंजल्स एंसिस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं आज अचारह सितंबर 2030 के लिए और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है ब्रोकन एरो का कार्ड है आपको कहा जा रहा है अंदर बहुत उथल पुथल चले की आज आज ये करूं वो करूं ये ना करूं वो ना करूं बहुत कुछ चल सकता है मानसे करूप से भी भावनात्मा करूप से भी आप कहीना कहीना एक डिसिजन नहीं ले पाएंगे आज ऐसी स्थिती में रहेंगे हो सकता है कि आपको कोई कुछ कहे आज आपकी वादविवाद भी ह सकता है शतुरु आपको प्रास्त करने का प्रयाजी कर सकते हैं लेकिन अपको क्या करना है आपको एपने भीतर की शान्ती को बनाए रखना है ज्मितर की शान्ती बनाएं रहा र хлp उख यह तो गहीं पर आपको लग रहो कि अब आपका Clem interview आउट हो रहा है तो तुरंद वहां से आप हट जाएए शमा मांगे साइड हो जाएए मौन रहे जितना ज्यादा हो सके और मेडिटेशन करने की कोशिश कीजिए अपना पूरा ध्यान अपने नाभी चकर पर लेकर आईए जिससे की आपकी आगे ग्रोथ हो सके आपका दिन शुभो आई जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें एंजल्स एंसिस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं आज 18 सितंबर 2023 के लिए और मूलांक तीन के लिए हमको कहा जा रहा है और मूलांक डाविह ऑपैया ह वादी वादी आज आपका हो सकता है तो कुल मिला के आज के दिन आपको कहा जा रहा है कि थोड़ा सा क्रेजियस बनी हैं आज हमत से आपको काम लेना है आज आपको सामना करना है उन चीजों का जो कहीं न कहीं आपके लिए ठीक नहीं है यापकी life या पे करेड के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है तो आप उसके लिए क्या करें आज आपको अपने आपको मस्बूत बनाये रखें और कहा जा रहा है कि आज आप हनुमान जी की श 2023 के लिए और मूलांक चार के लिए हमको कहा जा रहा है broken arrow का card है आपको कहा जा रहा है सुख शान्ती बनाए रखना बहुत आवश्यक है आपके लिए आज के दिन वहन चलाने में थोड़ी सावधानी बरते हैं कवच का पाथ जरूर करें आज के दिन अगर आप पंचमुकी हनमान जी के कवच का या देवी का कवच का पाथ आप आज अवश्य करें उसके बादी आप यात्रा करें प्रयास करें जितना ज़्यादा शान्त रहने की प्रयास करें किसी परकार केариOS में आज आपको नहीं उलजना है आपका दिन शुभू आए जानते हैं मूलांक 5 के लिए हमारे एंजिल्स एंसिस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 18 सितंबर 2023 के लिए और मूलांक 5 के लिए हमको कहा जा रहा है सेज का काड है आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आप जो भी कोई कारे कर रहे हैं किसी भी कारे शेतर में हैं अगर आप मन मुताबिक सफलता अरजित करना चाहते हैं तो आपको निरंतरता बनाए रखनी होगी यह नहीं कि आपने अभी एक कारें को पिक किया उसको छोड़ आये जानते हैं मूलांक 6 के लिए हमारे एंजिल्स एंसिस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 18 सितंबर 2023 के लिए और मूलांक 6 के लिए हमसे कहा जा रहा है आज के दिन आपकी प्रोटेक्शन वाली एनर्जी आपको रखनी है कहीं ना कहीं उर्जाओं में बहुत जादा उतल पुतल होती दिखाई दे रही है अपने आपको शांत रखें बहुत सोस समझ के कोई भी निर्नेले हडबडा के कोई काम नहीं करना है लडाई जगडा नही है आज आप अपने इश्टदेव की उपासना करें आपके लिए बहुत आवश्यक है कवच का पाठ करें कुल मिला के देखा जाए तो आज उगर उर्जाओं से आपको सहायता लेनी चाहिए ऐसा दिखाई दे रहा है आपका दिन शुभू है आई जानते हैं मूलांक साथ क बहुत अच्छी है लेकिन उर्जाओं का सही दिशा में उपयोग होना आवशक है जो भी कोई कारे में आप हाठ डाले जो भी कोई आप काम करें उसमें आपको पहले से प्लानिंग अपनी मजबूत रखनी चाहिए अपना मैनेजमेंट पूरा स्ट्राउं रखना चाहिए प्लानिंग के हिसाब से आपको काम करना चाहिए आपको बिना प्लानिंग के काम करें तो नुकसान हो सकता है क्योंकि उर्जाओं बहुत अच्छी है ऐसे में वेस्ट नहीं करनी आपको अपनी एनरजी आज की उर्जाओं का सदूपयोग करें प्रॉपर प्लानिंग के का जा रहा है नायठ का कार्ड है भी जाने कि रहे हां को चाहला करने-चलिक के लिए आपको सच तो की अपना सम मान न सती काम कर भी जान सकती है इसके उपर करना की जितना जाधा मजबूत बने रहेंगे अपने सही बात पर अडग रहेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा है आपका दिन शुभू कर आए जानते हैं मूलांक 9 के लिए कैसा गुजरेगा हमारे आज का दिन डिवाइन हमारे एंजल्स गाडियन समें क्या गाइड कर रहे हैं और हमसे कहा जा रहा है आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपका स्ट्रगल थोड़ा सा जादा हो सकता है आप अपने मन मुताबिक जो आप काम करना चाहरे हो वह हांसिल करने में आपको जादा प्रयास आज करना पड़ेगा इसके लिए आपको फोकस करना चाहिए प्रॉपर प्लानिंग के आपके कारिय शेत्र में यह तो इसके लिए पुकि रहिए प्रॉपर निंक के साथ का मगर इस्धिये दिखो किया होता है हम एक प्लान बनाते हैं अगर वो तरिके से नहीं सफब होता तो प्लेंट लुकिन थी अचलना चाहिए कि अर इस प्रकार से कार्य थवा तो मैं इस प्रकार से से complete करूंगी लेकिन किसी दूसरे के कंदे पर मुझे रखके कारे नहीं करना है मतलब कि दूसरे की expectations दूसरे से expectations नहीं रखना है जो करना है खुद से करना है आपका दिन शुभू दोस्तों ये थी reading हमारी एक से लेकर नौ मुलांग तक की हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आपनों हमेशा खुश रहें स्वस्त रहें आप सभी का मंगल हो मिलूंगे आप से हमारे next episode में तब तक के लिए आप सभी के बीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम